Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, अभी सुबह का टाइम है और इस वक्त अभी साढ़े आठ बज रहे हैं और सुबह सुबह होने लगी है बहुत सुहानी सी बारिश। और कल शाम को भी यहाँ पे बारिश हुई थी और अभी सुबह सुबह ही होने लगी, जो कि मौसम बहुत ही ज़्यादा सुहाना हो गया है। काफ़ी ज़्यादा ठंडा मौसम हो रखा है। तो मैं यहाँ पे बालकनी में थोड़ी देर टहल रही थी और हवा भी चल रही थी और यहाँ से ना बिल्कुल भी जाने का मन नहीं हो रहा था कि मैं यहाँ से हटूँ। जब तक बारिश हुई तब तक मैं बालकनी में ही बैठी थी और इसके बाद फिर मैं अंदर आई तो कुछ अपना जो भी नाश्ता वगैरह था वो मैंने बना लिया था। और उसके बाद फिर अन्या के दांत में बहुत ज़्यादा तेज़ वाला दर्द शुरू हो गया था। तो अन्या के दांत में दो तीन दिन से काफ़ी ज़्यादा तेज़ दर्द हो रहा है, उसके दांत में कीड़े लगे हुए हैं। तो एक ही दांत ऐसा है जो बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, लेकिन उस पर दर्द नहीं हो रहा। उसके आसपास जितने भी और दांत हैं ना उसमें आ, मतलब समझ भी नहीं आ रहा कहाँ पे हो रहा है, कभी इधर कभी उधर करके ऐसे करके पूरे जितने भी उस एरिया में दांत है वहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था। तो अचानक ही सुबह सुबह ऐसा हो गया, बहुत ज़्यादा असहनीय वाला दर्द होने लगा। फिर मैं उसको हॉस्पिटल लेकर के गई। तो हॉस्पिटल में क्या है ना कि वहाँ पे डेंटिस्ट नहीं बैठते हैं, मतलब दूसरे हॉस्पिटल में बैठते हैं। तो फिर वहाँ से हमें दूसरे हॉस्पिटल में भेज दिया गया कि आप वहाँ पे जाइए। तो वो हॉस्पिटल दूर है थोड़ा सा, तो मैं हस्बैंड को कॉल की, फिर हस्बैंड आए ऑफिस से तो ले कर के गए मुझे और अन्या को, हम तीनों लोग गए थे हॉस्पिटल। तो बस हॉस्पिटल में गई, लेकिन वहाँ पे भी काम नहीं हुआ। जब तक मैं हॉस्पिटल पहुँची तब तक डॉक्टर चले गए थे लंच टाइम में। तो अब अभी ऐसी मैंने दवा दे दी है उसको, थोड़ा सा उसको राहत थी। तो हम लोग रुक गए थे कि चलो शाम को फिर चलेंगे। तो यहाँ पे मैं अभी आ चुकी थी हॉस्पिटल से और थोड़ा सा अभी उसको आराम है, दवा दी है मैंने। खाना तो फिर भी कुछ भी नहीं खाई है, लेकिन फिर भी उसको दर्द में काफ़ी ज़्यादा आराम है। तो अभी जैसे लंच टाइम हो गया, शाम को फिर हम लोग ले करके उसको फिर से जाएंगे। और सुबह सुबह मैंने नाश्ता बस बनाया था, बाकी मेरा कोई भी काम नहीं हुआ था, बस ऐसे ही पूरा किचन फैला हुआ पड़ा था। तो अभी काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया है, इस टाइम तक अभी लगभग एक या डेढ़ बज रहे होंगे तब मैं अपने किचन की सफाई कर रही हूँ। तो हॉस्पिटल से हम लोग आ गए थे, इसके बाद यहाँ पे अभी मैं किचन साफ़ करूँगी, मुझे लंच भी बनाना है, तो जल्दी जल्दी मैं सारा काम कर लेती हूँ। और सुबह थोड़ा सा मेरे पास टाइम बचा था, लेकिन बारिश हो रही थी ना, तो मैं बालकनी में ही बैठी रह गई। काफ़ी अच्छा लग रहा था, ठंडा सा मौसम हो गया था। तो वही मेरा जो है काम इधर का बढ़ गया है, कोई काम नहीं हो पाया, अचानक से फिर हॉस्पिटल भागना पड़ा। और अब मैं आई हूँ तो अब मेरे जो सुबह के काम हैं वो आज दोपहर में हो रहे हैं। तो अभी मैं लंच बनाऊंगी, इससे पहले तो मैं किचन की सफाई करूंगी, तभी यहाँ पे कुछ भी काम करने का मन होगा, वरना किचन अगर गंदा रहता है ना तो कोई भी काम करने का बिल्कुल भी मन नहीं होता। तो सबसे पहले मैंने किचन प्लेटफॉर्म को क्लीन कर लिया है और बर्तन वगैरह जो मतलब जिसमें मैंने सब्ज़ी बनाई थी, कढ़ाई वगैरह सब कुछ ऐसे ही रखी थी, तो सबको एक बार खाली करके और फिर मैं सारे बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। और बर्तन साफ़ करने से पहले ये देखिए, सुबह मैं जो चाय बनाई थी ना जिस बर्तन में, तो ये चाय की पत्ती है जो कि चाय बनाने के बाद बच जाती है और इसको हम फेंक देते हैं। तो इसका मैं बहुत अच्छा इस्तेमाल अभी कर रही हूँ इस टाइम पे और इसको मैं फेंकती नहीं हूँ। तो जब मुझे इसको यूज़ करना होता है इस तरीके से मैं इसको छान लेती हूँ और छानने के बाद मैं इसको डालती हूँ पौधों में। तो अभी फ़िलहाल मेरे पास मीठी नीम का जो पेड़ है ना वो इसी से ग्रो हुआ है, पहले ये उतना अच्छा नहीं था और अभी आप देख सकते हैं इसमें काफ़ी सारे नए नए पत्ते आ गए हैं ऊपर की तरफ। तो इस चाय पत्ती का यूज़ मैं करती हूँ, इसी में डालती हूँ और ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और मैंने अभी पिछले कुछ दिन पहले आप सभी को बताया भी था कि मेरे जो मीठी नीम का पेड़ है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहा है, तो उसमें मैं कुछ डालती हूँ। तो यही चाय की पत्ती जो वेस्ट हो जाती है ना चाय बनाने के बाद, तो इसको मैं इसी गमले में डाल देती हूँ, मिट्टी में मिक्स कर दूँगी मैं थोड़ा सा, तो वो काफ़ी अच्छे से फिर ये पौधे ग्रो होने लगते हैं और इसमें जो पत्ते आते हैं वो भी बहुत अच्छे आते हैं। तो खाने पीने की जो भी चीज़ें होती है, जैसे फ्रूट्स के छिलके हो गए, केले का छिलका है और कोई सब्ज़ी का छिलका है, उसको भी मैं डाल देती हूँ, तो ये बहुत अच्छा खाद का काम करता है। और मीठी नीम क्या है, कोई भी आप पौधे में अगर इसको डालते हैं तो ये काफ़ी अच्छा असर दिखाता है इसका। और यहाँ पर चाय की पत्ती मैं डाल करके आ गई हूँ और मैं सारे बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। साइड में मैंने रख दी है दाल पकने के लिए और दाल मेरी पक जाएगी जब तक मैं लगभग दस मिनट में ये सारे बर्तन साफ़ कर लेती हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा हड़बड़ी थी, जल्दी जल्दी से सारे काम मेरे हो रहे थे और अन्या से बार बार मैं पूछ रही थी कुछ खाओगी कुछ खाओगी, लेकिन उसको ना कुछ भी खाने की भी इच्छा नहीं हो रही थी, जबकि सुबह से कुछ भी नहीं खाया था। तो ऐसा ही होता है जब भी कोई प्रॉब्लम हो जाती है ना तो भूख अपने आप ही चली जाती है, भूख बिल्कुल भी नहीं लगती है। अन्या के साथ भी ऐसे ही कुछ हो रहा है, उसके दांतों में जब से दर्द हो रहा है तब से उसको ठीक से खाना अच्छा ही नहीं लग रहा, मतलब खाने का टेस्ट, भूख ही नहीं लग रही उसको। तो बस वही मैं जल्दी से दाल चावल बनाऊंगी और उसको ना ऐसे कुछ लिक्विड टाइप का बना करके दूँगी ताकि उसके दांतों का दर्द फिर से ना स्टार्ट हो जाए, क्योंकि अभी अभी उसको थोड़ा सा राहत है।
तो हल्का खाना ही उसको देंगे। और यहाँ पे दाल मैं फ्राई कर दे रही हूँ। दाल फ्राई करने से पहले थोड़ा सा मैं निकाल दूँगी अन्या के लिए, उसको प्लेन वाली दाल ज़्यादा पसंद है बिना फ्राई, तो बस वही मैंने निकाल दी है कटोरी में। और यहाँ पे मैं दाल फ्राई करके और फिर इसमें रख दूँगी चावल, तो फटाफट से मेरा जो लंच है वो भी बन जाएगा। सब्ज़ी रोटी तो सुबह ही मैंने बना ली थी, तो लंच बनाने में मुझे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और आज मौसम काफ़ी अच्छा है तो इसलिए मैंने विंडो खोल के रखी हुई है किचन की। और आप लोग बोलते हो ना कि आप विंडो बंद करके क्यों रखते हो, सुबह शाम को खोल दिया करो। तो विंडो मैं इसलिए बंद करके रखती हूँ क्योंकि काफ़ी ज़्यादा डस्ट आती है। अगर विंडो खुली रहेगी ना तो बहुत ज़्यादा डस्ट आती है, इतना ज़्यादा कि सुबह से शाम तक में ही काफ़ी ज़्यादा डस्ट जो है समझ में आने लगता है घर में। तो ये वजह है विंडो को बंद करके रखने का। और आज बारिश हुई है तो बारिश होने की वजह से डस्ट अभी नहीं आएगी, जब धूप हो जाएगी तो उसके बाद जैसे सूख जाएगी मिट्टी तभी होगी। तो अभी बारिश हो गई थी इस वजह से मैंने खोल दिया है। और मौसम भी थोड़ा सा अच्छा हो रखा है, ठंडा ठंडा सा मौसम हो रखा है, इस वजह से मैंने विंडो खोल दी है। तो एक कमेंट भी आया था आपका कि आप विंडो बंद करके रखते हो, क्यों बंद करके रखते हो, और सुबह और शाम को खोल दिया करो तो काफ़ी अच्छी रोशनी भी आती है और हवा भी आती है। तो रोशनी तो अच्छी आती है जब भी लाइट कट जाए, लेकिन लाइट वैसे ज़्यादा देर तक नहीं कटती है, कभी-कभी जल्दी ही आ जाती है। और सबसे मेन चीज़ है डस्ट का, काफ़ी ज़्यादा डस्ट आती है, इस वजह से भी मैंने विंडो को बंद करके ही रखा हुआ है। और जो ये जो किचन की विंडो है इसी को बस मैं खोल देती हूँ जब मुझे ज़रूरत पड़ती है। तो बस यहाँ पर अभी शाम हो गई है और शाम की चाय मैं बना रही थी। और यहाँ पर पहले तो चाय पी लेंगे, उसके बाद फिर हम लोग जाएंगे हॉस्पिटल अन्या को ले कर के। तो अभी नई जगह है यहाँ पर, अभी हम लोग को ज़्यादा जानकारी भी नहीं है कौन से डॉक्टर अच्छे हैं कौन से नहीं, तो फर्स्ट टाइम ही आए हैं यहाँ पे। तो बस अभी हम लोग बैठे हुए थे, यहाँ पे नंबर लगाया गया था और हम लोग का नंबर आने में थोड़ा सा भी टाइम था। और अन्या के जो दांतों का दर्द है वो थोड़ा सा ज़्यादा होने लगा था, ज़्यादा हो, होना स्टार्ट हो गया था, मतलब इस टाइम से। दिन भर तो अभी दोपहर में ठीक थी, लेकिन शाम को जब हम लोग वहाँ पे बैठे थे तो उस टाइम पे उसके दांतों का दर्द थोड़ा सा बढ़ना स्टार्ट हो गया था। तो वही हम लोग वेट कर रहे थे कि जल्दी से नंबर आ जाए, लेकिन ना थोड़ा सा भीड़ थी तो टाइम तो लग ही जाता है। और वही मैं उससे थोड़ी थोड़ी बातें कर रही थी क्योंकि उसको बात करना बहुत अच्छा लगता है। अगर मैं बात करती रहूँगी ना तो उसका जो दर्द है थोड़ा सा कम होगा। उसको बात करना बहुत अच्छा लगता है, अगर वो खाली रहती है तो उसको ज़्यादा बोर सा लगता है। तो बस यहाँ पर हम दोनों लोग बैठे हैं और साथ में हस्बैंड भी आए हैं और उसको साथ में नहीं लाए हम लोग, और उस घर पर ही है, हम तीनों बस आए हैं।
तो फ्रेंड्स अभी ना रात के दस बज गए हैं और जस्ट मैं अभी आई हूँ हॉस्पिटल से अन्या को लेकर के, और हम लोग गए थे लगभग आठ बजे शाम को और वहाँ से आने में ना बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। तो हॉस्पिटल वैसे भी अगर कहीं भी जाओ तो टाइम तो लग ही जाता है इन चीज़ों में, भीड़ भी काफ़ी ज़्यादा थी और अन्या का जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसमें भी थोड़ा सा टाइम लग गया है। तो यहाँ पर अब मैं आते ही लग गई हूँ किचन में सबसे पहले, क्योंकि खाना मैं बना कर के नहीं गई थी, काफ़ी ज़्यादा लेट हो रहा था तो खाना बना कर के नहीं गई थी। और इडली का बैटर रखा हुआ था फ्रिज में, थोड़ा सा बच गया था कल का, तो इसको मैं निकाल कर के गई थी ताकि ये नॉर्मल हो जाए। तो सबसे पहले आते ही मैंने रख दी है इडली स्टीम होने के लिए। और इडली सबको मन था कि हाँ बना दीजिए मम्मा, खा लेंगे बच्चे भी, तो वही मैं यहाँ पे रख रही थी। और किचन में जो भी एक्स्ट्रा काम होते हैं वो सब कुछ अब ऐसे ही पड़ा हुआ था, मैंने कुछ भी नहीं किया था शाम को। बर्तन वगैरह जो भी मैं धुली थी लंच के वो सब ऐसे ही रखे हुए थे, तो सबको मैं सेट कर दूँगी। और सबसे मैं पूछ भी रही थी कौन क्या खाएगा, उस हिसाब से फिर मैं बनाऊँ खाना, क्योंकि लेट काफ़ी ज़्यादा हो रहा था और अभी तो खाने पीने में ही काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो फिर मुझे लग रहा था काफ़ी ज़्यादा देर ना हो जाए, तो मैं जल्दी जल्दी से कुछ ऐसा ही बनाऊँ ताकि सभी को पसंद आए, सब लोग खा लें। तो इडली का ये था कि सब लोग खा लेंगे, लेकिन अभी इसके साथ में सांभर भी नहीं था और चटनी भी नहीं थी। टोमेटो केचप था मेरे पास तो सब लोग उसी में खा लेंगे, इसलिए मैंने इडली बना दी है। और जो भी बर्तन रखे हुए थे किचन में जल्दी जल्दी से मैं उनको भी लगा देती हूँ, क्योंकि जब तक बर्तन ना सेट करूँ ना तब तक ऐसा लगता है कि किचन में बहुत सारा सामान रखा हुआ है। तो इसलिए मैं आते ही सबसे पहले बर्तनों को सेट कर दी हूँ ताकि मेरा किचन जो है थोड़ा सा खाली हो जाए, स्पेस इसमें लगे। और बस यहाँ पे किचन का सारा काम करके फिर चलिए अब मिलवाती हूँ मैं आप सभी को अन्या से। और अन्या का जो चेहरा है ना अभी शांत सा समझ में आ रहा है और इनको एक घंटे के बाद ही बोला गया है कुछ खाने को, क्योंकि इनके दांतों में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत थी। एक दांत ऐसा था जो बिल्कुल ख़राब हो गया था, अंदर से होल हो गया था, जिस पे कीड़े लग जाते हैं। तो कीड़े लगने की वजह से ही, उसी दांत की वजह से पूरे जो दांत का एरिया था वो बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, पूरे जो मसूड़े हैं उसमें दर्द हो रहा था। तो आरसीटी के लिए डेंटिस्ट बोले हैं आरसीटी करवाना है। और एक बार आज सफाई की गई है दांत में, जिसकी वजह से थोड़ा सा इस एरिया में उसको सुन्न किया गया है, जिससे दर्द ना हो। तो इसलिए उसका चेहरा एकदम से शांत है, उसको थोड़ा अभी समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ पे बोल रही मम्मा टच करने में बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रहा, तो इस वजह से अभी वो शांत सी बैठी हुई है। और थोड़ी देर में उसका असर जैसे ही ख़त्म हो जाएगा वैसे ही फिर उसको कुछ खाने के लिए देंगे। और यहाँ पे हम लोग लेकर के आए थे मोमोज़, तो मोमोज़ ये आरुष मंगाए थे कि अब मम्मा लेके आइएगा मेरे लिए मोमोज़। तो वही यहाँ पे सब लोग खा लिए थे, बस मेरा बचा हुआ था, तो मैं भी खा लेती हूँ थोड़ा सा इसको जल्दी से, जब तक इडली बन रही है मेरी, और तब तक मैं मोमोज़ खा लेती हूँ। और अन्या का बड़ा मन हो रहा था ये सब खाने का, लेकिन अभी वो ये सब चीज़ें नहीं खा सकती है, उसको हल्का फुल्का सा खाना देना है। और जो ट्रीटमेंट चल रहा है उसमें अभी बीच में बुलाया जाएगा, दो तीन बार चार बार, जितना भी टाइम लगेगा मुझे नहीं पता कितना टाइम इसमें लगेगा, लेकिन डेंटिस्ट ने जो बताया वो मैं बता रही हूँ कि मतलब एक दिन में इसका ट्रीटमेंट नहीं होता है आरसीटी का, थोड़ा-थोड़ा करके बुलाया जाता है और इस तरीके से फिर सफाई करके और फिर ये ट्रीटमेंट होता है। तो यहाँ पे मैं आ गई थी रोटियाँ बनाने के लिए, और रोटी मैं सिर्फ दो ही बनाऊँगी अन्या के लिए, और उसको हल्का खाना देना है जिसमें खिचड़ी बिल्कुल भी वो नहीं खाएगी। पूछे थे उससे तो बोली खिचड़ी बिल्कुल भी नहीं खाना है, दूध और रोटी मिला करके और मिक्स करके फिर खाएंगे। तो इसलिए मैं यहाँ पे रोटी सेक रही थी और जो दूध है वो गर्म था, उसी में रोटी को मिक्स कर देंगे छोटे-छोटे टुकड़े डाल करके, और थोड़ा सा उसमें चीनी डाल देंगे और फिर ये दूध और रोटी उसको दे देंगे तो उसका पेट भी भर जाएगा और खाने में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो बस यहाँ पर सब कुछ रेडी हो गया है और रात भी हो गई है काफ़ी ज़्यादा, बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये व्लॉग भी मैं यहीं पर एंड करती हूँ। I hope आप सभी को पसंद आया होगा, और पसंद आए तो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलती हूँ आपसे एक नए व्लॉग में। Thanks for watching, bye bye, take care, good night.